क्या आपके पास भी एक एक से दो जीबी रैम वाला पीसी या लैपटॉप है और उसमें आप कुछ अच्छे गेम्स खेलना चाहते हैं? अच्छे का मतलब हाई ग्राफिक्स गेम खेलना चाहते हैं, सब धूल साफ कर लो उन पीसी या लैपटॉप का, हम उसमें चलाने वाले कुछ अच्छे हाई ग्राफिक्स गेम। तो वेल गाइस, इस वीडियो पे मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसे पांच गेम लेके आया हूं कि वन या टू जीबी रैम वाले पीसी या लैपटॉप पे आराम से चलेंगे without graphics card. And well guys and well guys इनमें से काफ़ी सारे गेम्स जो है कि आपको ओपन वर्ल्ड देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ इन सभी गेम्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, बट पहले वीडियो को वॉच आउट कर लो। इस वीडियो को स्क्रॉल करते करते आपके प्यारे दोस्त ने शेयर आपको शेयर किया है तो भाई एक लाइक एक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जरूर जाना। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में हमारा सबसे पहला गेम निकल के आता है, उस गेम का नाम है फार क्राई टू। एंड दोस्तों फार क्राई टू एक आपका action adventure open world first person shooting video game है, जिसे डेवलप किया गया यूबीसॉफ्ट के द्वारा एंड इसे पब्लिश भी किया गया यूबीसॉफ्ट के द्वारा। बेसिकली ये सेकंड गेम है फार क्राई सीरीज का कि सभी प्लेटफॉर्म के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे विंडोज़, प्लेस्टेशन थ्री, एक्सबॉक्स थ्री सिक्सटी में आराम से खेल सकते हो। साथ साथ इस गेम को रिलीज किया गया था 24 अक्टूबर 2008 को। गेम की बात करें तो भैया गेम में आपको सर्वाइव करना रहता है, यहाँ पर आपको मिशंस कंप्लीट करने रहते हैं एंड साथ साथ जैसे जैसे आप मिशन कंप्लीट करते जाओगे यहाँ पर आपको काफ़ी एडवेंचरस मोड देखने को मिलने वाला है। अगर आप एक सर्वाइवल ओपन वर्ल्ड गेम खेलना चाहते हैं तो भैया फार क्राई टू सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है। इस गेम का जो स्टोरी लाइन है दोस्तों वो काफ़ी पसंद मेरे को आता है, तो ज़रूर से इस गेम को ट्राई करना चाहिए अगर आपके पास एक अलग वाला पीसी है। एंड साथ साथ इस गेम की मैप की बात करें तो मैप काफ़ी बड़ा दोस्तों, पूरा आपको ओपन वर्ल्ड व्यू का यहाँ पर एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। साथ साथ इस गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भाई इस गेम का जो मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर रिवील कर देना चाहता हूँ। रैम की बात करें तो भैया वन जीबी होना चाहिए। कार्ड्स की बात करें तो भैया मात्र two fifty six M B need है। एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो भैया पेंटम फोर में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया पाँच जीबी के आसपास स्पेस खाली रखना इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। ये गेम आपके पास नहीं है तो भैया टेंशन लेने का कोई भी बात नहीं है, कूद फान के मेरे वेबसाइट पे जाओ और इस गेम को इंस्टॉल करो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे सेकंड गेम के ऊपर। वेल जो हमारा सेकंड गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है Need for Speed Carbon. And दोस्तों नीड फॉर स्पीड कार्बन एक आपका open world racing video game है। डेवलप किया गया था ई ए ब्लैक बॉक्स के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स के द्वारा। एंड इस गेम को रिलीज किया गया था अक्टूबर 2006 को। साथ साथ दोस्तों ये गेम आपके सभी प्लेटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे Windows, Mac, PlayStation 2, PlayStation 3, Xbox भी आसानी तरीका से खेल सकते हो। गेम की मोड की बात करें तो भैया यहाँ पर आप सिंगल प्लेयर भी खेल सकते हो, साथ साथ मल्टीप्लेयर भी खेल सकते हो। की बात करें तो भैया गेम का जो मैप है वो काफी बड़ा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। आपको रेसिंग करना पड़ता है। अगर आप एक रेसिंग गेम खेलना चाहते हैं अच्छे ग्राफिक्स के साथ तो भैया ये गेम सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है। गेम में आपको काफ़ी अलग अलग स्पोर्ट्स कार देखने को मिल जाएंगे, जिन जब आप रेसिंग करोगे जो दोस्तों जो व्यूइंग एंगल रहेगा वो आपको पूरा ओपन वर्ल्ड यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भैया रैम की बात करें तो मात्र पाँच सौ बारह एम बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मात्र सिक्सटी एम बी होना चाहिए। प्रोसेसर की बात करें तो भैया पेंटम फोर में आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया चार जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भैया लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाकर इंस्टॉल कर सकते हो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे थर्ड गेम के ऊपर। ऑलराइट, तो वेल गाइस जो हमारा थर्ड गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है Battlefield Bad Company 2। And well guys Battlefield Bad Company 2 एक आपका first person shooting open world video game है जिसे डेवलप किया गया डाइस के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स के द्वारा। एंड वेल गाइस ये गेम बेसिकली आपके सभी प्लेटफॉर्म के लिए काफ़ी आसान तरीका से उपलब्ध है। विंडोज़, प्लेस्टेशन 3, एक्सबॉक्स आराम से खेल सकते हो। साथ ही साथ इस गेम को रिलीज़ किया गया था दोस्तों मार्च 2010 को। एंड गेम की मोड की बात करें तो भैया यहाँ पर आप सिंगल प्लेयर भी खेल सकते हो एंड मल्टीप्लेयर भी खेल सकते हो। तो यहाँ पर आप एक सोल्जर का किरदार निभाते हो जहाँ पर आपको एक अलग अलग टास्क दिए जाते हैं, आपको अपने एनिमी के बेस में जाना पड़ता है एंड उसके बेस को डिस्ट्रॉय करना रहता है। एंड सच बताऊँ तो इस गेम का जो मिशंस आपको देखने को मिलता है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है, मतलब काफ़ी मज़ा आने वाला है अगर आप एक शूटिंग गेम खेलना चाहते हैं। साथ साथ यहाँ पर आपको काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के वेपन्स मिल जाते हैं, यहाँ पर आप कार चला सकते हो। आप एक मिलिट्री बेस्ड गेम खेलना चाहते हैं तो भैया बैटलफील्ड बैड कंपनी 2 आप ही के लिए बना हुआ है। इस गेम में आप अलग अलग सिटी में ट्रैवल करते हो एंड वहाँ पर आप मिशंस को कंप्लीट करते हो। साथ साथ इस गेम की ग्राफिक्स क्वालिटी की बात करें तो भैया इस गेम ग्राफिक्स क्वालिटी काफ़ी ओपी, आपको ज़रूर से इस गेम को एक बार ट्राई करना चाहिए। तो वेल गाइस इस गेम में जो मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर मैं रिवील कर देना चाहता हूँ। रैम की बात करें तो भैया टू जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मिनिमम पाँच सौ बारह में नीड है। एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो भैया डुअल कोर में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया फिफ्टीन जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। अगर आप इस गेम इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भैया लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके इंस्टॉल कर लो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे फोर्थ गेम के ऊपर। जो हमारा फोर्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है Spec of the Line. And दोस्तों स्पेक ऑफ द लाइन एक third person shooting open world video game है जिसे डेवलप किया गया है जर्मा स्टूडियो के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया टू के गेम्स के द्वारा। एंड गेम की बात करें तो भाई गेम आपके सभी प्लेटफॉर्म के लिए काफ़ी आसान तरीका से उपलब्ध है। आप इसे विंडोज़, प्लेस्टेशन 2, एक्सबॉक्स एंड अपने मैक ओएस में आराम से खेल सकते हो। मोड की बात करें तो भैया गेम सिंगल प्लेयर भी आता है, मल्टीप्लेयर भी आता है। गेम की रिलीज डेट की बात करें तो भैया 26 जून 2012 को इस गेम को रिलीज किया गया था। गेम की बात करें तो भैया छः महीने यहाँ पर बीत चुके हैं। दुबई में एक बहुत ही बड़ा रेत का तूफान आया जिसे हम सैंडस्टॉर्म बोलते हैं।
तो भैया वो तूफान में आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन ख़त्म हो चुकी है और एक यूएस आर्मी के कुछ बंदे आते हैं, अफगानिस्तान से क्रॉस हो रहे थे, तो भैया वो उस उस रेतीले तूफान में फंस जाते हैं एंड वो वहाँ के जो लोकल रेसिडेंट्स रहते हैं उन्हें हेल्प करते हैं। अब साथ साथ होता क्या है कि भैया आपको पता है कि आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन वहाँ पर ख़त्म हो चुकी है, साथ ही साथ वहाँ पर एक संगठन रहता है जो कि आर्मी के खिलाफ लोगों को भड़काता है एंड यहाँ पर अब वॉर चालू हो जाता है। तो बेसिकली यही गेम में आपको देखने को मिलता है एंड गेम काफ़ी ओपी है। अगर आपने कॉल ऑफ ड्यूटी के सीरीज़ को खेला होगा तो भैया सेम टू सेम उसी टाइप का गेम है, बट यहाँ पर आपको पूरा दुबई को एक्सप्लोर करने को मिलेगा, पूरा पूरा आपको यहाँ पर दुबई का पूरा सिटी देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पर आपको ओपन वर्ल्ड व्यू का भी एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। गेम का ग्राफिक क्वालिटी की बात करें तो भैया काफ़ी ओपी ग्राफिक क्वालिटी है, एक बार ज़रूर से इस गेम को आपको ट्राई करना चाहिए। तो इस गेम का जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर रिवील कर देना चाहता हूँ। रैम की बात करें तो भैया सिर्फ टू जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो दो सौ एम बी नीड है। एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो भैया डुअल कोर में गेम आराम से चल जाएगा। इसकी बात करें तो भैया सिक्स जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना अपने पीसी या लैपटॉप पर इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भैया लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके इंस्टॉल कर सकते हो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ गेम के ऊपर। ऑलराइट, तो वेल गाइस जो हमारा फिफ्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है द गॉडफादर 1। एंड दोस्तों द गॉडफादर 1 एक आपका open world action adventure fighting video game है जिसे डेवलप किया गया ई एल रेडवुड के द्वारा, पब्लिश किया गया इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स के द्वारा। बेसिकली ये गेम आपकी सभी प्लेटफॉर्म के लिए काफ़ी आसान तरीके से उपलब्ध है। आप इसे आप इसे माइक्रोसॉफ्ट विंडोज, प्लेस्टेशन 2, एक्सबॉक्स, यहाँ पर आप एक्सबॉक्स 360 में भी इस गेम को आराम से खेल सकते हो। साथ ही साथ इस गेम की रिलीज डेट की बात करें फोर्थ मार्च 2006 को इस गेम को रिलीज किया गया था। एंड मोड की बात करें तो भैया इसे आप सिंगल प्लेयर भी खेल सकते हो, मल्टीप्लेयर भी खेल सकते हो। जो स्टोरी लाइन है वो काफ़ी मेरे को पसंद है। यहाँ पर एक आप माफिया का किरदार निभाते हो एंड साथ साथ यहाँ पर आपको कुछ टास्क दिए जाते हैं, उस टास्क को कंप्लीट करना रहता है एंड यहाँ पर आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग मिशन देखने को मिल जाता है। उनकी मैप की बात करें तो काफ़ी बड़ा यहाँ पर आपको मैप देखने को मिल जाता है। ग्राफिक्स क्वालिटी की बात करें तो भैया काफ़ी ओपी ग्राफिक्स क्वालिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। जैसे मिशन कंप्लीट करते जाओगे यहाँ पर आपको पूरा ओपन वर्ल्ड व्यू का एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। एंड जैसे आप मिशन कंप्लीट कर सकते हो तो यहाँ पर आप सिटी को एक्सप्लोर भी कर सकते हो, मतलब कार चला सकते हो, गाड़ी चल बाइक चला सकते हो, फाइटर फाइटी कर सकते हो, जो भी आप एक ओपन वर्ल्ड गेम में करते हो वो सभी चीज़ आप कर सकते हो। सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर इंक्लूड कर देना चाहता हूँ। रैम की बात करें तो भैया टू फिफ्टी सिक्स एम बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मात्र सिक्सटी फोर एम बी होना चाहिए। और प्रोसेसर की बात करें तो भैया पेंटियम 4 में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया फाइव जी बी के आसपास स्पेस ख्याल रखना इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भैया लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके इंस्टॉल कर लो। यही कुछ पांच गेम थे आपके लो एंड पीसी या लैपटॉप पे जो कि आराम से आप खेल सकते हो बिना किसी लैग के, बिना किसी एरर के।
आई होप दोस्तों दोस्तों कि ये पांचों गेम आपको पसंद आया होगा। और आप और भी ऐसे वीडियोस चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, और इनमें से कोई भी गेम आपको इंस्टॉल करना है तो भाई लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना और अपने परिवार का ख्याल रखना, अच्छे से रहना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड हाँ दोस्तों, एक गुजारिश और है, हम हंड्रेड के के बहुत ही नज़दीक है, तो प्लीज़ यार अब तो अब तो करा दो। तो तब तक के लिए बाय बाय।